नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल GS with KD में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हमारे सौरमंडल अर्थात SOLAR SYSTEM के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसका एक प्रश्न जरूर एग्जाम में आपके आएगा, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा तथा सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और बढ़ते हैं पहले स्लाइड की ओर। देखिएगा दोस्तों, ये हमारा सौरमंडल है या फिर ये हमारा ब्रह्मांड है। इसमें देखेंगे तो ये सन है, सूरज हो गया आपका, ये सन यानी सूरज हो गया। सूरज के सबसे नज़दीक का ग्रह जो है ये मरकरी है। क्या है दोस्तों? मरकरी है। सूरज के सबसे नज़दीक मरकरी यानी बुध ग्रह है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका वीनस यानी शुक्र है, ये दूसरे नंबर का है, ये वीनस यानी शुक्र है। तीसरे नंबर पे हमारी पृथ्वी आ जाती है और चौथे नंबर पे मार्स यानी मंगल ग्रह आ जाता है और पांचवें नंबर पर बृहस्पति यानी जुपिटर आ जाता है। उसके बाद छठवें नंबर पे दोस्तों शनि ग्रह आ जाता है और सातवें नंबर पर अरुण ग्रह आ जाता है यूरेनस। उसके बाद अंतिम पर यानी आठवें नंबर पर नेपच्यून आता है यानी कि वरुण आता है। तो ये सूरज से दूरी के अनुसार इनको सेट किया गया है। पहले नंबर पर आएगा आपका मरकरी, मरकरी यानी बुध, ये बुध ग्रह है, ये सबसे सूर्य के सबसे नज़दीक है। तो अगर प्रश्न में पूछा जाएगा सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है तो आप बताओगे बुध यानी कि मरकरी। दूसरे नंबर पे आपका आ जाता है, दूसरे नंबर पर आपका आ जाता है वीनस, वीनस यानी शुक्र। उसके बाद देखिएगा दोस्तों तीसरे नंबर पे जो आता है, तीसरे नंबर पे ये हमारी पृथ्वी आ जाती है, तीसरे नंबर पर पृथ्वी आ जाती है। और चौथे नंबर पर आपका मंगल ग्रह आ जाता है, मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं। और पांचवें नंबर पर बृहस्पति यानी कि जुपिटर आ जाता है। बृहस्पति ग्रह सभी ग्रहों में से सबसे बड़ा ग्रह है, आपको दिख भी रहा होगा दोस्तों, सबसे बड़ा है बृहस्पति और सबसे छोटा है आपका बुध। उसके बाद छठवें नंबर पे आ जाता है दोस्तों शनि ग्रह यानी सैटर्न। शनि ग्रह की जो है वलयें पाई जाती हैं। तो पूछेगा अगर किस ग्रह में वलयें पाई जाती हैं तो शनि में देखिए ये राउंड राउंड जो है वलय पाई जा रही हैं। उसके बाद सातवें नंबर पे आ जाता है आपका अरुण यानी कि यूरेनस और आठवें नंबर पे आपका आ जाता है नेपच्यून यानी कि वरुण। तो चलिए दोस्तों इसी पे आधारित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग देखते हैं और सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो चलिए दोस्तों प्रश्न की ओर अपने चलते हैं। देखिएगा दोस्तों पहला प्रश्न है कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तो अगर प्रश्न में पूछ लिया जाए कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो आपका आंसर आएगा दोस्तों बृहस्पति। अभी हमने देखा है पीछे कि बृहस्पति ग्रह सबसे बड़ा होता है पूरे हमारे सौरमंडल में। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों कि सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह, तो सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह जो होता है ये बुध होता है और ये सूर्य के नज़दीक भी होता है, सबसे नज़दीक, सूर्य से सबसे नज़दीक बुध ग्रह होता है तथा यह सबसे छोटा ग्रह भी है। सबसे बड़ा अगर पूछेगा तो बृहस्पति ग्रह, सबसे छोटा पूछेगा तो बुध ग्रह और सबसे सूर्य के नज़दीक पूछेगा तो बुध ग्रह। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर प्रश्न में पूछा जाए दोस्तों कि सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित ग्रह कौन सा है, तो सबसे नज़दीक सूर्य के बुध ग्रह उपस्थित है। तो प्रश्न में अगर आएगा कि कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक है तो आप बताओगे बुध। और अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है, तो सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह वरुण है। कौन सा है दोस्तों? वरुण ग्रह सूर्य के सबसे दूर है। अगला प्रश्न, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है, तो पृथ्वी के सबसे निकट, पृथ्वी के, सूर्य के नहीं दोस्तों, पृथ्वी के, तो पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह जो है शुक्र है, वीनस यानी कि शुक्र है। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से भी जानते हैं। तो सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह बुध हो जाएगा, सूर्य के सबसे दूर का ग्रह वरुण हो जाएगा और पृथ्वी के सबसे नजदीक का ग्रह शुक्र हो जाएगा। इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से भी जानते हैं शुक्र को। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर प्रश्न में पूछा जाए दोस्तों कि पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से किसे जाना जाता है, तो शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है, यह पृथ्वी के सबसे नजदीक है। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, सांझ या भोर का तारा किसे कहते हैं, तो शुक्र ग्रह को ही सांझ या भोर, भोर का तारा भी कहते हैं। पृथ्वी की जुड़वा बहन शुक्र को कहते हैं और सांझ या भोर का तारा भी शुक्र को ही कहते हैं। अगला प्रश्न, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है, तो सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह दोस्तों वरुण है। अभी हमने देखा है कि सूर्य से सबसे ज़्यादा दूर यानी सबसे अधिक दूरी पर वरुण स्थित है, इसीलिए इसे सबसे ठंडा ग्रह कहते हैं और ये सबसे ठंडा भी होता है। तो अगर पूछा जाए दोस्तों कि पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे कहते हैं, तो आप कहोगे शुक्र ग्रह को। अगर यहीं पे पूछा जाए दोस्तों सांझ या भोर का तारा किसे कहते हैं, तो आप बताओगे शुक्र ग्रह को। और अगर पूछा जाए सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है, तो वरुण है। और पृथ्वी से, पृथ्वी से नहीं दोस्तों, सॉरी, सूर्य से सबसे दूरी पर कौन स्थित है, तो वरुण है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर प्रश्न में पूछा जाए दोस्तों कि सौरमंडल का सबसे गर्म या चमकीला ग्रह कौन सा है, तो ये भी शुक्र ग्रह ही है। सौरमंडल का सबसे गर्म, गर्म और सबसे चमकीला ग्रह शुक्र ही है। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, किन ग्रहों के पास उपग्रह नहीं है? तो जो आपका बुध ग्रह है और शुक्र ग्रह है, इन दोनों ग्रहों के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। सौरमंडल का सबसे गर्म और चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। और किन दो ग्रहों के पास कोई भी उपग्रह नहीं है? तो आप बताओगे बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। चलिए दोस्तों अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, पृथ्वी सूर्य का चक्कर किस दिशा में लगाती है? तो जो पृथ्वी है दोस्तों ये पश्चिम से पूरब की ओर, पश्चिम से पूरब की ओर सूर्य का चक्कर लगाती है। पृथ्वी किधर से सूर्य का चक्कर लगाती है? तो आप बताओगे पश्चिम से पूरब की ओर। और अन्य ग्रह जो पृथ्वी के अलावा हैं, जो पृथ्वी के अलावा हैं, अगर बात करें अन्य ग्रहों की तुलना में आ, कौन से ग्रह विपरीत दिशा में हैं? अच्छा दोस्तों, जो आपके ग्रह हैं शुक्र और अरुण, जानते ही होंगे आप कि ये विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं। किधर लगाते हैं दोस्तों? विपरीत दिशा में। तो यही प्रश्न पूछा गया है कि अन्य ग्रहों की तुलना में, यानी शुक्र और अरुण के अलावा अन्य ग्रहों की तुलना में कौन से दो ग्रह विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं? तो आप बताओगे शुक्र और अरुण। शुक्र और अरुण जो है पूरब से पश्चिम चक्कर लगाते हैं। पूरब से किधर चक्कर लगाते हैं? पूरब से पश्चिम। इनके अलावा शुक्र और अरुण के अलावा जितने भी ग्रह बच जाते हैं सब पश्चिम से पूरब चक्कर लगाते हैं, जैसे कि पृथ्वी भी। सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? तो सबसे अधिक उपग्रह वर्तमान में दोस्तों शनि के पास हैं 82 उपग्रह। तो किसके पास सबसे अधिक उपग्रह हैं दोस्तों? तो आप बताओगे शनि के पास हैं सबसे ज़्यादा 82। पहले जो है बृहस्पति के पास थे, लेकिन अब हो गया है शनि के पास। तो अगर पूछा जाए कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर कैसे लगाती है, तो आप बताओगे पश्चिम से पूरब की ओर। और अन्य ग्रहों की तुलना में, यानी शुक्र और अरुण को छोड़ने के बाद अन्य ग्रहों की तुलना में कौन से दो ग्रह विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं? तो आप बताओगे शुक्र और अरुण, ये विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं पूरब से पश्चिम। इनके अलावा जितने भी ग्रह हैं सब पश्चिम से पूरब चक्कर लगाते हैं। और अगर पूछा जाए कि सबसे अधिक उपग्रह किसका है, तो आप बताओगे शनि के सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं बयासी। चलिए अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। देखिएगा दोस्तों, अगर पूछा जाए कि बृहस्पति के उपग्रहों की संख्या कितनी है, तो बृहस्पति ग्रह के जो है 79 यानी कि उन्यासी उपग्रह हैं। कितने उपग्रह हैं दोस्तों? उन्यासी, सेवेंटी नाइन। ये बृहस्पति के हैं, जो कि दूसरा सर्वाधिक है। पहला सर्वाधिक शनि, दूसरा सर्वाधिक बृहस्पति। अगर प्रश्न पूछा जाए दोस्तों मंगल ग्रह ग्रह के पास कितने उपग्रह हैं, तो आप बताओगे कि मंगल ग्रह के पास दो ही उपग्रह हैं, वो भी कौन-कौन से हैं? फोबोस और डीमोस। डीमोस जो है दोस्तों सबसे छोटा उपग्रह है, डीमोस सबसे छोटा उपग्रह है। तो मंगल के पास दो उपग्रह हैं, कौन-कौन से? फोबोस और डीमोस। अगला प्रश्न, पृथ्वी के पास कितने उपग्रह हैं? तो आप बताओगे पृथ्वी के पास एक ही उपग्रह है, वो भी कौन सा? चंद्रमा। पृथ्वी के पास एक ही उपग्रह है, वो भी चंद्रमा। तो बृहस्पति के पास उपग्रहों की संख्या 79। मंगल ग्रह के पास कितने उपग्रह हैं? तो दो हैं, फोबोस और डीमोस। और पृथ्वी के पास कितने उपग्रह हैं? तो एक ही है, वो भी कौन सा है? चंद्रमा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
देखिए प्रश्न में अगर पूछा जाए सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमीड का है। ये गैनीमीड जो उपग्रह है ये बृहस्पति का उपग्रह है। बृहस्पति के सेवन नाइन में सेवन नाइन उपग्रहों में ये भी एक है गैनीमीड, जो कि उपग्रहों में सबसे बड़ा है। किसमें दोस्तों? उपग्रहों में सबसे बड़ा है। और जो बृहस्पति है ये ग्रह में सबसे बड़ा है और उपग्रह में गैनीमीड सबसे बड़ा उपग्रह है। अगला प्रश्न, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो शनि का सर्वाधिक बड़ा यानी सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो कि दूसरे नंबर पे भी आता है। सभी उपग्रहों में दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। पहला गैनीमीड, दूसरा टाइटन। और शनि में तुलना की जाए अगर शनि के उपग्रहों की, तो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगर इसी में बात करें दोस्तों, अगर सौरमंडल देखिएगा, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो आप बताओगे गैनीमीड, जो कि बृहस्पति का उपग्रह है। और शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो टाइटन है, जो कि उपग्रहों में दूसरा सबसे बड़ा है और शनि में पहला सबसे बड़ा है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर प्रश्न में पूछा जाए दोस्तों सौरमंडल में कुल ग्रहों की संख्या कितनी है, तो आप सभी लोग जानते होंगे सौरमंडल में कुल आठ उपग्रह हैं। सौरमंडल में कुल आठ उपग्रह हैं, जो कि सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार सेट किए गए हैं। देखिएगा दोस्तों, अभी हमने पहली स्लाइड में भी बताया था, यहाँ भी बता दे रहे हैं। सूर्य के सबसे नज़दीक बुध हो जाएगा, उसके बाद दूसरे नंबर पे शुक्र हो जाएगा, तीसरे नंबर पे पृथ्वी आ जाती है, चौथे नंबर पे मंगल आ जाता है, पाँचवें नंबर पे बृहस्पति आ जाता है, छठवें नंबर पे शनि आ जाता है, सातवें पे अरुण आ जाता है और आठवें पे वरुण आ जाता है। तो ये बढ़ती दूरी के अनुसार रखा गया है आठों ग्रहों को। अगला प्रश्न, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह डिमोस है। डिमोस जो कि मंगल ग्रह का उपग्रह है। मंगल के दो उपग्रह थे, फोबोस और डिमोस, जिसमें से डिमोस जो है सबसे छोटा पूरे उपग्रहों में, पूरे उपग्रहों में सबसे छोटा कौन है? डिमोस। और सबसे बड़ा कौन सा था? गैनीमीड, बृहस्पति का। अगला प्रश्न, लाल ग्रह किस ग्रह को कहते हैं? तो हमने पहली स्लाइड में बताया था दोस्तों कि मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जानते हैं। मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जानते हैं। तो सौरमंडल में कितने ग्रह हैं? तो आप बताओगे आठ, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? तो डिमोस है। सबसे बड़ा गैनीमीड है। डिमोस जो है मंगल ग्रह का उपग्रह है। इक्कीसवां प्रश्न, लाल ग्रह किस ग्रह को कहते हैं? तो मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जानते हैं। चलिए अगले स्लाइड की ओर चलते हैं। देखिएगा दोस्तों बाईसवां प्रश्न है, नीला ग्रह किस ग्रह को कहते हैं? तो नीला ग्रह पृथ्वी को कहते हैं। नीला ग्रह किसे कहते हैं? पृथ्वी को। तेईसवां प्रश्न, पीला तथा हरा ग्रह क्रमशः किसे कहते हैं? तो पीला ग्रह बृहस्पति को कहते हैं और हरा ग्रह अरुण को कहते हैं। पीला ग्रह किसे कहते हैं दोस्तों? बृहस्पति को। हरा ग्रह किसे कहते हैं दोस्तों? तो अरुण को। चौबीसवां प्रश्न, वलय युक्त ग्रह कौन सा है? तो अभी हमने पहली स्लाइड में देखा दोस्तों कि वलय जो होता है शनि ग्रह की वलय हैं, सात वलयें पाई जाती हैं शनि ग्रह की। तो वलय युक्त ग्रह अगर पूछा जाए तो आप बताओगे शनि। तो नीला ग्रह कौन सा है? पृथ्वी है। पीला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है। हरा ग्रह कौन सा है? अरुण है। वलय युक्त ग्रह, ग्रह कौन सा है? शनि है। शनि की कितने वलय हैं? तो आप बताओगे सात। चलिए अगली स्लाइड की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिएगा दोस्तों, चौबीसवां प्रश्न है, वलय युक्त ग्रह कौन सा है? तो आप बताओगे शनि है। सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में कौन लगाता है? तो जो सबसे नज़दीक रहेगा वही कम समय में चक्कर लगाएगा। तो बुध सबसे नज़दीक है सूर्य के, तो ये बहुत कम समय में चक्कर लगा लेता है, मात्र अट्ठासी दिन में। तो सूर्य का एक चक्कर सबसे कम समय में कौन पूरा करता है? तो आप बताओगे बुध, मात्र अट्ठासी दिन में। छब्बीसवां प्रश्न, सूर्य का चक्कर सबसे अधिक समय में कौन लगाता है? तो जो सबसे दूर होगा वही सबसे देर में चक्कर लगाएगा। तो सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर जो है वरुण है। कौन है दोस्तों? वरुण है। तो वरुण को चक्कर लगाने में सबसे ज़्यादा समय लगता है। सबसे कम समय लग जाता है दोस्तों आ, आ, इसको क्या कहते हैं, बुध को। सबसे कम समय लग जाता है बुध को और सबसे ज़्यादा समय लग जाता है वरुण को। चलिए दोस्तों, वलय युक्त ग्रह शनि और सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में कौन लगाता है? बुध, अट्ठासी दिनों में। सबसे अधिक समय में कौन लगाता है? वरुण। ठीक है दोस्तों, अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, सत्ताईस नंबर, सर्वाधिक चमकीला तारा कौन सा है? तो सर्वाधिक चमकीला तारा साइरस यानी डॉग स्टार है। सबसे ज़्यादा चमकीला तारा कौन सा है? साइरस यानी डॉग स्टार। अट्ठाईसवां प्रश्न, सूर्य के केंद्र तथा सतह का तापमान कितना है? तो सूर्य के केंद्र का तापमान पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस है और सूर्य के सतह का तापमान, बाहरी सतह का तापमान छह हज़ार डिग्री सेल्सियस है। तो अगर सूर्य के केंद्र का तापमान पूछा जाए तो आप बताना पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस, पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। और सतह का अगर पूछे, सतह का, बाहरी सतह का, तो छः हज़ार डिग्री सेल्सियस। उनतीसवां प्रश्न, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक आने में कितना समय लेता है? तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक आने में आठ मिनट बीस सेकंड का समय लेता है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर आठ मिनट बीस सेकंड में पहुंच जाता है। तो सर्वाधिक चमकीला तारा साइरस अथवा डॉग स्टार। सूर्य के केंद्र का तापमान पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस, सूर्य के सतह का तापमान छः हज़ार डिग्री सेल्सियस। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक कितने समय पहुंचता है? तो आठ मिनट बीस सेकेंड। चलिए दोस्तों अगली स्लाइड की ओर चल, चलते हैं। तीसवां प्रश्न है दोस्तों, चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? तो चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर 1.3 सेकेंड में पहुंच जाता है। चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर थ्री सेकेंड में पहुंच जाता है। इकतीसवां प्रश्न, सूर्य में उपस्थित प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं? तो सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में आपका हाइड्रोजन है, उसके बाद दूसरा जो है हीलियम है। तो प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं सूर्य में? तो हाइड्रोजन चौहत्तर परसेंट, हीलियम पच्चीस परसेंट। तो चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचता है वन पॉइंट थ्री सेकेंड में लगभग। सूर्य में उपस्थित हैं हाइड्रोजन चौहत्तर परसेंट, हीलियम पच्चीस परसेंट। चलिए दोस्तों अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न बत्तीसवां है दोस्तों, हमारी मंदा मंदाकिनी का क्या नाम है? तो हमारी मंदाकिनी का दुग्ध मेखला नाम है। हमारी मंदाकिनी को दुग्ध मेखला के नाम से जानते हैं। तैंतीसवां प्रश्न, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन है। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन। इसमें हाइड्रोजन के छोटे छोटे नाभिक मिलकर हीलियम बनाते हैं, जिससे एनर्जी उत्पन्न होती है। चौंतीसवां प्रश्न, पृथ्वी का अपनी धुरी पर झुकाव कितना है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है। तो अगर पूछा जाए दोस्तों हमारी मंदाकिनी का क्या नाम है, तो दुग्ध मेखला बताएंगे। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन है। छोटे छोटे हाइड्रोजन के नाभिक मिलकर हीलियम के नाभिक का निर्माण करते हैं। चार हाइड्रोजन मिलकर एक नाभिक का निर्माण कर लेते हैं। उसका देखिएगा दोस्तों, अगर पूछा जाए पृथ्वी का अपनी धुरी पर झुकाव कितना है, तो साढ़े तेईस डिग्री। अगली स्लाइड को ओर चलते हैं दोस्तों। आ, सबसे बड़ा तारा अगर पूछा जाए, सबसे बड़ा तारामंडल, तो आप बताओगे सबसे बड़ा तारामंडल जो है सेंटॉरस है, सेंटॉरस। छत्तीसवां प्रश्न, आकाशगंगा की आकृति कैसी है? तो आप बताओगे आकाशगंगा की आकृति स्पाइरल यानी सर्पलीय है। अगर सैंतीसवां प्रश्न में पूछा जाए दोस्तों, सूर्य पृथ्वी से कितना बड़ा है? तो सूर्य पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है। कितना दोस्तों? 109 गुना बड़ा है। तो सबसे बड़ा तारामंडल सेंटॉरस। आकाशगंगा की आकृति कैसी है? स्पाइरल, सर्पलीय। और सैंतीस नंबर, सूर्य पृथ्वी से कितना बड़ा है? तो 109 गुना। चलिए दोस्तों अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। अगर पूछा पूछा जाए दोस्तों सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है, तो सेंटारस देख चुके हैं। आकाशगंगा की आकृति कैसे? स्पाइरल, सर्पली सर्पलीय देख चुके हैं। और सूर्य पृथ्वी से कितना बड़ा है, तो 109 गुना देख चुके हैं। चलिए अगली स्लाइड की ओर चलते हैं हम लोग। अगर अड़तीसवां में पूछा जाए दोस्तों, सूर्य की सबसे चमकीली सतह कौन सी है, तो प्रकाश मंडल। प्रकाश मंडल सूर्य की चमकीली सतह है। सूर्य की सबसे चमकीली सतह कौन सी है? प्रकाश मंडल। उनतालीसवां प्रश्न, सूर्य की बाहरी सतह को क्या कहते हैं? तो सूर्य की बाहरी सतह को किरीट अथवा कोरोना कहते हैं। सूर्य की बाहरी सतह को किरीट अथवा कोरोना कहते हैं। चालीस नंबर, अंतरिक्ष में तारामंडलों की संख्या कितनी है? तो अंतरिक्ष में तारामंडलों की संख्या 89 है। 89 तारामंडल उपस्थित हैं। तो सूर्य की सबसे चमकीली सतह प्रकाश मंडल। सूर्य की बाहरी सतह को क्या कहते हैं? किरीट अथवा कोरोना कहते हैं। अंतरिक्ष में तारामंडलों की संख्या कितनी है? तो 89 तारामंडल हैं अंतरिक्ष में। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है अभिनव तारा। जो ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा होता है उसे हम कहते हैं अभिनव तारा। बयालीसवां प्रश्न, किस ग्रह में सूर्य पश्चिम से उगता है? तो शुक्र और अरुण। शुक्र और अरुण ये विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं, पूरब से पश्चिम, इसलिए यहाँ पर जो सूर्य उगता है ये उल्टा उगता है, विपरीत उगता है, यानी कि ये कहाँ उगता है? पश्चिम की ओर उगता है। बाकी जगहों पर पूर्व में सूर्य उगता है। तिरालीसवां प्रश्न, पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक तारा सूर्य है। सूर्य एक तारा है और यह पृथ्वी के सबसे नज़दीक है। तो अगर पूछा जाए दोस्तों ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा किसे कहते हैं? तो अभिनव तारा को विस्फोटी तारा कहते हैं। अगर पूछा जाए दोस्तों किस ग्रह में सूर्य पश्चिम से उगता है? तो शुक्र और अरुण दोनों ग्रहों पर सूर्य पश्चिम में उगता है, बाकी सब में पूरब में। अगर पूछा जाए दोस्तों पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा सूर्य है। अगली स्लाइड की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगर पूछा जाए दोस्तों कि ब्रह्मांड में विस्फोटी विस्फोटी तारा को क्या कहते हैं? तो अभिनव तारा। किस ग्रह में सूर्य पश्चिम से उगता है? शुक्र और अरुण में। और पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? तो सूर्य। अगली स्लाइड की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगर पूछा जाए दोस्तों कि सूर्य के सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? तो आप बताओगे प्रॉक्सिमा सेंचुरी। पृथ्वी के सबसे नज़दीक है सूर्य और सूर्य के सबसे नज़दीक है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, यानी पृथ्वी से दूसरा सबसे नज़दीक, पृथ्वी से दूसरा सबसे नज़दीक का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। पैंतालीस नंबर, चंद्रमा द्वारा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लगता है? तो चंद्रमा जो है पृथ्वी का एक चक्कर तेईस दशमलव तीन दिन में लगा लेता है। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर तेईस दशमलव तीन दिन में लगा लेता है। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो आ, सेरस। सेरस जो है, सेरस जो है सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह है। तो पूछा जाए सूर्य के सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। या पृथ्वी से दूसरा सबसे नज़दीक का तारा कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी, पहला सूर्य। चंद्रमा द्वारा पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? तो सत्ताईस दशमलव तीन दिन। और सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो सेरस। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगर पूछा जाए दोस्तों सैंतालीस नंबर में हेली पुच्छल तारा दिखता है, तो हेली पुच्छल तारा जो है, पुच्छल तारा ये प्रत्येक छिहत्तर सेवेंटी सिक्स ईयर में दिखाई देता है, छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है, यानी अब ये पुनः दिखाई देगा दो हज़ार बासठ में। कब दिखाई देगा दोस्तों? दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। ठीक है, अगला देखिएगा दोस्तों, तारे का रंग सूचक क्या होता है? तो तारे का जो रंग होता है डिपेंड करता है उसके टेम्परेचर पर, उसके तापमान पर। जो तारे का रंग होता है वो डिपेंड करता है उसके तापमान पर या टेम्परेचर पर। उनचास नंबर, चंद्रमा पर दिन व रात का तापमान कितना होता है? तो दिन में चंद्रमा पर तापमान जो होता है सौ डिग्री सेल्सियस होता है, दिन में सौ डिग्री सेल्सियस होता है प्लस का, लेकिन रात में माइनस का एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस हो जाता है। चंद्रमा पर दिन का तापमान सौ डिग्री सेल्सियस, रात का माइनस में एक सौ अस्सी। तो हेली पुच्छल तारा प्रत्येक छिहत्तर वर्ष में दिखाई देता है, दो हज़ार बासठ में अब दिखाई देगा। तारे का रंग किस पर निर्भर करता है? तो तापमान पर। चंद्रमा के दिन का तापमान सौ डिग्री सेल्सियस, रात का टेम्परेचर एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस। अगली स्लाइड की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। ये आज का हमारा अंतिम प्रश्न है दोस्तों, एक सौर दिवस कितने दिनों का होता है? तो एक सौर दिवस चौबीस दिनों का होता है। और एक सौर वर्ष जो होता है ये तीन सौ पैंसठ दिन और लगभग छः घंटे का होता है। एक सौर वर्ष, एक सौर वर्ष, सौर, सौर वर्ष। तो जो सौर वर्ष होता है दोस्तों, ये जो होता है तीन सौ पैंसठ दिन लगभग छः घंटे का होता है और एक सौर दिवस, एक सौर दिवस चौबीस घंटे का होता है। तो इसी के साथ आज का हमारा यह वीडियो समाप्त होता है दोस्तों। आशा करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार के अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तो सभी दोस्तों को नमस्कार, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.